हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में। फ्रेंड्स, इस वीडियो क्लास में हम डिस्कस करेंगे Word Exchange के कुछ क्वेश्चंस, और ये क्वेश्चंस मैंने इसलिए लिए हैं क्योंकि ये काफ़ी ट्रेंड में है ये क्वेश्चंस इस समय, और सभी बैंकिंग एग्जाम्स में, बैंक PO में, बैंक क्लर्क में और IBPS SO में ये क्वेश्चंस ना केवल प्री में बल्कि मेंस में भी पूछे जा रहे हैं। तो इन क्वेश्चंस को हम डिस्कस करेंगे और यहाँ पर मैं, मैं आपको बताऊंगा कि कैसे इन क्वेश्चंस को आप कम से कम टाइम में कर सकते हैं और एक्यूरेसी के साथ कर सकते हैं। तो पहले आपको समझना होगा ये क्वेश्चंस किस तरीके से आते हैं और क्या इनका तरीका होता है करने का, तो इनको मैं बताऊंगा आपको। देखिए, यहाँ पर आप एक सेंटेंस देख सकते हैं, यहाँ पर ये रेड कलर में एक सेंटेंस दिया है, ठीक है, और इसमें कुछ वर्ड्स को बोल्ड किया गया है। अब ये वर्ड्स जो हैं ये कॉन्टेक्स्ट के कॉन्टेक्स्ट के अकॉर्डिंग या मीनिंग के अकॉर्डिंग गलत हो सकते हैं। तो इन चारों वर्ड्स को, ये यहाँ पर देखिए चार वर्ड्स हैं, एक ये है, एक ये है, एक ये है और एक ये है, चार वर्ड हैं, ठीक है। तो चार वर्ड को किसी दूसरे चार वर्ड से आपको रिप्लेस करना है, क्योंकि हो सकता है ये वर्ड्स कॉन्टेक्स्ट के हिसाब से गलत हों। तो इन इन पेयर्स में से आपको एक पेयर लेना है, ठीक है। ये ये जो दिए हैं वन टू थ्री फोर, और हो सकता है ये जो वर्ड्स हैं ये ऑलरेडी करेक्ट हों, तो उस सिचुएशन में फिर आपका जो आंसर होगा वो होगा नो करेक्शन रिक्वायर्ड, क्योंकि जो वर्ड्स हैं वो ऑलरेडी पहले से ही सही हैं। तो देखिए, बैंकिंग एग्जाम्स में क्या है कि अनप्रेडिक्टेबल क्वेश्चंस इस समय ज़्यादा पूछे जा रहे हैं। अनप्रेडिक्टेबल क्वेश्चंस का रीज़न ये होता है पूछने का कि अनप्रेडिक्टेबल क्वेश्चन जब आते हैं स्टूडेंट के सामने, तो जो स्टूडेंट, जिस स्टूडेंट में एप्टीट्यूड है बैंकिंग का और ओरिजिनल टैलेंट है, वो उसको अच्छे तरीके से कर सकता है, ठीक है, क्योंकि उसने फर्स्ट टाइम उन क्वेश्चंस को देखा है और फर्स्ट टाइम फर्स्ट टाइम में ही वो अच्छा परफॉर्म कर रहा है, तो इसका मतलब कि उसका इंटेलिजेंस लेवल और जो ओरिजिनल एप्टीट्यूड है वो अच्छा है। तो बैंकिंग एग्जाम्स में डेफिनेटली ज़्यादा से ज़्यादा अनप्रेडिक्टेबल क्वेश्चंस आएंगे सभी सेक्शंस में, तो इस चीज़ के लिए आप तैयार रहिए और ये मत सोचिए कि सारे क्वेश्चंस ऐसे ही आएंगे जो आपने प्रिपेयर किए हैं, क्योंकि ऑन द स्पॉट इंटेलिजेंस आपका चेक किया जाएगा वहां पर। तो इस सिचुएशन के लिए आप तैयार रहिए। तो अब मैं आपको इसको करके बताता हूं। देखिए, India Swachh Bharat mission is receiving ilk praise. क्या इल्क प्रेज कुछ हो सकता है? सपोज आपको इल्क का मीनिंग नहीं पता। देखिए, इस तरह के क्वेश्चंस में क्या करना है कि चार वर्ड्स में से कहीं पर भी एक आपको लिंक मिल जाए तो आप उस क्वेश्चन का सही आंसर निकाल देंगे, ठीक है। इल्क प्रेज नहीं हो सकता, ठीक है, भले ही आपको इल्क का मीनिंग नहीं पता, लेकिन इल्क प्रेज अपने आप में थोड़ा सा ऑकवर्ड सा लग रहा है, अजीब सा लग रहा है, लेकिन हम आगे देखते हैं। For attempting to close the sanitation ordeal, ordeal का मतलब होता है अग्नि परीक्षा, तो सैनिटेशन ऑर्डील यहां पर भी इसका सेंस नहीं बन रहा।
अब हम आगे देखते हैं, 60% of the rural population not having access to a toilet at home in 2014, the NDA government paltry Mahatma Gandhi vision. देखिए पोल्ट्री का मतलब होता है बहुत ही कम, तो ये तो एक सिंपल सा वर्ड मीनिंग है, सभी को पता रहता है। तो यहाँ पर पोल्ट्री डेफिनेटली नहीं आ सकता, NDA government paltry Mahatma Gandhi vision, ठीक है, तो पोल्ट्री का यहाँ पर कोई सेंस नहीं है। अब देखिए यदि यदि आप इसको देखिए यहाँ पर यदि आप कॉमन सेंस लगाएं तो India Swachh Bharat mission is receiving praise, वो प्रेज कैसी है? तो फर्स्ट में क्या आ सकता है, क्या प्री डेस्टिन्ड प्रेज हो सकता है, मतलब पहले से निर्धारित प्रेज, कोई सेंस नहीं है। परसिस्टेंट प्रेज हो सकता है लगातार, लेकिन प्रेज के साथ परसिस्टेंट वर्ड नहीं जाता है। परसिस्टेंट एफर्ट होता है, सरप्राइजिंग प्रेज हो सकता है। और एक है ग्लोबल। देखिए ग्लोबल वर्ड यहां पर एकदम फिट हो रहा है क्योंकि इंडिया के स्वच्छ भारत मिशन जो है ये पूरे वर्ल्ड में इसकी तारीफ हो रही है, ठीक है। सरप्राइजिंग प्रेज का उतना सेंस नहीं है कि आश्चर्यजनक प्रेज, ठीक है। और आश्चर्यजनक प्रेज यदि लगाते भी हैं तो सेकंड में देखिए सारे वर्ड्स आपको देखने पड़ेंगे। एक्टिविटी, तो यहां पर देखिए सैनिटेशन एक्टिविटी, ठीक है, सैनिटेशन एक्टिविटी का कोई सेंस नहीं निकल रहा यहां पर। तो यहां पर इसको इसको हम लगा के देखते हैं, इन चारों वर्ड्स को हम लगा के देखते हैं। India Swachh Bharat mission is receiving global praise for attempting to close the sanitation sanitation gap of nearly 60% of the rural population. इसको इंटरनेशनल प्रेज क्यों मिल रही है? क्योंकि ये गैप को इसने खत्म किया है कि गांव जो हैं, गांव हैं, देहात हैं, दूर दराज के जो एरियाज हैं, वहां पर सैनिटेशन की फैसिलिटीज अच्छी नहीं है, टॉयलेट्स नहीं है। तो 60% रूरल पॉपुलेशन को इसने कवर कर दिया है। India Swachh Bharat mission is receiving global praise for attempting to close the sanitation gap of nearly 60% of the rural population not having access to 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 a toilet at home in 2014। मतलब रूरल पॉपुलेशन 60% जिनको एक्सेस नहीं था टॉयलेट का 2014 में, ठीक है, तो उसने उस गैप को भरा है, तो इसलिए उसको एक ग्लोबल प्रेस मिल रही है। द एनडीए गवर्नमेंट, अब देखिए यहां पर the NDA government invoked Mahatma Gandhi's vision of a clean and healthy country. Mahatma Gandhi का ये विजन था कि क्लीन और एक हेल्दी कंट्री होनी चाहिए, तो एनडीए गवर्नमेंट ने इसको इन्वोक किया, इसको रेफर किया, इसको कॉल किया, ठीक है, इन्वोक वर्ड यहां पर सही है। और फोर्थ में आप लगा सकते हैं प्रोग्राम। तो प्रोग्राम ये जो है इंडिया का स्वच्छ भारत मिशन जो है ये कैसा है, ये एम्बिशियस है।
तो यदि आप ध्यान से देखें तो ये चारों वर्ड्स, इन चारों वर्ड्स का रिप्लेसमेंट है, global, gap, invoked and ambitious. और यो चारों वर्ड दिए हैं, जैसे क्रूसिबल जो है इसका मतलब होता है अग्नि परीक्षा, ठीक है, हार्ड ट्रायल जिसमें आपका जिसमें आपका आपका आपकी आ, आपकी आप, आपका टैलेंट टेस्ट होता है, जिसमें आपकी परीक्षा होती है कि आपका इंड्योरेंस क्या है, तो उसको हम बोलते हैं ऑर्डील या क्रूसिबल। तो क्रूसिबल प्रोग्राम तो होगा नहीं, ठीक है, तो इसलिए एम्बिशियस प्रोग्राम ये हो सकता है, डेफिनेटली ये एम्बिशियस प्रोग्राम है। तो इस तरीके से इन क्वेश्चंस को आपको करना होता है। अब देखिए कितने सारे वर्ड मीनिंग्स यहां पर दिए हैं, लेकिन इस तरह के सेंटेंसेस में ये जरूरी नहीं है कि सारे वर्ड मीनिंग आपको आते हों, एक या दो आपको लिंक मिल जाता है तो आप उस सेंटेंस को सही कर सकते हैं। जैसे यहां पर देखिए प्रोग्राम, तो ये प्रोग्राम कैसा है, क्या ये फाइनेंशियल प्रोग्राम में नहीं है, क्या ये एग्रीकल्चरल प्रोग्राम में नहीं है, क्या ये प्राइवेट प्रोग्राम नहीं है, क्या ये एम्बिशियस प्रोग्राम है? डेफिनेटली ये एम्बिशियस प्रोग्राम है। तो देखिए एक वर्ड से ही तो आपने इसका आंसर ढूंढा। यदि एम्बिशियस यहां पर सही है तो ये ये तीनों वर्ड आपके ऑटोमेटिकली सही हो जाएंगे, ठीक है। तो एक वर्ड, चार में से किसी भी एक वर्ड का आपको प्रॉपर कॉम्बिनेशन और प्रॉपर लिंक आपको मिल जाता है, तो उसके बेस पर आप उस पूरे क्वेश्चन को सही कर सकते हैं, ठीक है। I hope आपको ये समझ में आया होगा। और इसमें काफ़ी सारे वर्ड मीनिंग्स दिए हैं, तो वर्ड मीनिंग्स को मैं अलग से डिस्कस करूंगा क्योंकि इसमें काफ़ी सारे वर्ड्स हैं। जैसे मैंडेटेड है, मैंडेटेड का मतलब इंस्ट्रक्शन देना, ऑर्डर देना। जैसे पब्लिक पब्लिक मैंडेट जैसे इस बार आया है कि मोदी को चुना जाए, तो ऑफिशियल एक ऑर्डर जो होता है उसको हम मैंडेट बोलते हैं। ये काफ़ी अच्छा वर्ड है। इंटरडिक्ट का मतलब प्रोहिबिट करना होता है। प्री डेस्टिन्ड मतलब पहले से निर्धारित होता है। स्टेसिस भी एक अच्छा वर्ड है जिसमें एक ऐसा दौर चलता है जिसमें इनएक्टिविटी काफ़ी होती है, मतलब मतलब एक्टिविटी नहीं होती, इनएक्टिविटी होती है, उसको हम बोलते हैं स्टेसिस। तो काफ़ी अच्छा ये क्वेश्चन है, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चंस आपको सभी बैंकिंग एग्जाम्स में प्री में और मेंस दोनों में ही आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो इनको आप इनको आप ऐसे तैयार कर सकते हैं। अब देखिए यहां पर आ, मैं इस क्वेश्चन को आपको करके बताऊंगा और लिंक के थ्रू ही करके बताऊंगा। द विक्ट्री एट क्यूबेक, यदि आपने हिस्ट्री पढ़ी हो तो उसमें आपने पानीपत का जो युद्ध है वो पढ़ा होगा, और उसी तरीके से ये विक्ट्री थी ब्रिटिश ब्रिटिशर्स और फ्रेंच के बीच में हुई थी ये। The victory at Quebec can be multifaceted to many factors. देखिए यहां पर हम क्या बता रहे हैं, यहां पर हम ये बता रहे हैं कि इस विक्ट्री, ये विक्ट्री थी, इसके लिए काफी सारे फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल थे।
ये जो विक्ट्री थी, ये जो जीत थी, इसके लिए काफी सारे फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल थे। इस विक्ट्री के पीछे काफी सारे फैक्टर्स थे। तो मल्टीफेसेटेड का मतलब तो ये होता है कि जिस चीज के काफी सारे एस्पेक्ट्स हों, काफी सारे डायमेंशंस हों। तो कैन बी मल्टीफेसेटेड वर्ड यहां पर गलत है। यहां पर तो हम विक्ट्री को, विक्ट्री के पीछे क्या-क्या फैक्टर थे वो बता रहे हैं, ठीक है। और इसमें एक, एक लिंकिंग प्रपोजिशन और आ रहा है टू। तो यहां पर आप ये भी देख सकते हैं कि इस टू के साथ कौन सा वर्ड जुड़ सकता है। अब देखिए, the victory at Quebec can be extroverted to, extroverted तो बिल्कुल ही आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट होगा, कैन बी एट्रीब्यूटेड टू आ सकता है, अनकंस्ट्रेंड टू लोकेशंस नहीं आ सकता। देखिए यहां पर एक लिंक आप, आपको मैं और बताता हूं, कैन बी लगा है यहां पर, तो यहां पर केवल थर्ड फॉर्म ही आ सकता है। तो थर्ड फॉर्म है इसमें एट्रीब्यूटेड। अब देखिए एट्रीब्यूटेड का मतलब होता है, जैसे यदि आप बोलें कि मैं I I attribute my success to my hard work, I attribute my success to my hard work, मतलब मैं अपनी सक्सेस को, अपनी सक्सेस के पीछे हार्डवर्क को मानता हूं। सक्सेस के लिए जो रिस्पॉन्सिबल फैक्टर है वो हार्डवर्क है। तो एट्रीब्यूट का मतलब होता है किसी चीज के लिए किसी चीज को रिस्पॉन्सिबल मानना। तो एट्रीब्यूट के साथ टू भी आता है और एट्रीब्यूट कॉन्टेक्स्ट के हिसाब से भी सही है। एट्रीब्यूट में थर्ड फॉर्म भी है। थर्ड फॉर्म क्यों आएगा? क्योंकि कैन बी लगा है, कैन बी के साथ यहां पर थर्ड फॉर्म आएगा। तो मैंने केवल एक वर्ड का लिंक आपको देख, दे, करके बताया कि यहां पर फर्स्ट ऑप्शन में एट्रीब्यूट ही आ सकता है, क्योंकि यहां पर देखिए लोकेशंस तो थर्ड फॉर्म नहीं है, अनकंस्ट्रेंट के साथ टू नहीं आता है, एक्सट्रोवर्टेड के साथ टू नहीं आएगा, ठीक है, उस हिसाब से भी एट्रीब्यूट आएगा। तो एट्रीब्यूट फर्स्ट में यदि आप हंड्रेड परसेंट श्योर हैं कि एट्रीब्यूट ही आएगा, तो ये तीन ऑप्शंस तो अपने आप वहां पर फिट हो जाएंगे, ठीक है। तो ये इनका एक तरीका होता है क्वेश्चंस को करने का। तो इसमें आपका आंसर जो होगा सेकंड होगा। अब यदि इनको आप फिल करें तो ये बिल्कुल सही फिट हो जाएंगे। देखिए victory at Quebec can be multifaceted, can be attributed to many factors, although Quebec was heavily defended. मतलब क्यूबेक एक जगह का नाम है, क्यूबेक वाज हैवीली डिफेंडेड, वो बहुत डिफेंस लगा हुआ था वहां पर। The overall position of the French was extremely weak. देखिए यहां पर भी एक्सट्रीमली वर्ड सही है कि फ्रेंच की जो पोजीशन थी, डिफेंडेड तो था वो, लेकिन ओवरऑल जो पोजीशन थी वो काफी कमजोर थी फ्रेंच की। They had lost many of their Indian allies, Indian allies उनके काफी खत्म हो चुके थे। The army was strained to the limit after years of fighting against the greater resources of the British. मतलब आर्मी कमजोर हो गई थी, रिस्ट्रेंड हो गई थी, स्ट्रेंड टू द लिमिट मतलब थक गई थी, और ब्रिटिश की पावर ज्यादा थी।
तो यहां पर यदि देखा जाए तो आपका सेकंड ऑप्शन इसमें सही है, ठीक है। तो ऐसे इनको करना है। और इम्प्यूटेबल का मतलब भी एट्रीब्यूटेबल होता है, इम्प्यूटेबल। रेडिकल मतलब सब्सटेंशियल, बड़े बड़े मोटे रेडिकल चेंजेस जैसे हम बोलते हैं, बड़े स्तर पर जो चेंजेज होते हैं। डिप्लोर मतलब हेट करना, तो काफ़ी सारे वर्ड्स हैं इसमें। सिमुलेट मतलब कॉपी करना, सिमुलेट, सिमुलेटर एक होता है जिस पर, जिसके थ्रू ड्राइविंग सिखाई जाती है, सिमुलेटर। तो यहाँ पर आपका सेकंड आपका सही है। I hope आपको ये सारे क्वेश्चन समझ में आए होंगे। अब देखिए इसी में एक तरीके के क्वेश्चंस और पूछे जा रहे हैं जिसमें जिसमें ये जो चार वर्ड दिए हैं, इन चारों वर्ड्स को आपस में एक्सचेंज करना हो, होता है। तो वहां पर फिर ये नंबर दिए रहते हैं ए बी सी डी। तो हो सकता है ए के स्थान पर सी आए और सी के स्थान पर ए आए, ठीक है, या बी के स्थान पर डी आए, डी के स्थान पर बी आए। तो ऐसे भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। इसमें आपको इन चारों वर्ड्स को नीचे दिए गए वर्ड से रिप्लेस करना है। लेकिन ये जो क्वेश्चन है काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये प्री और मेंस दोनों में ही पूछे जाते हैं। अब यहां पर देखिए, यहां पर क्या हो सकता है, the soft ungovernable soil beneath the leaning tower of Pisa. Pisa की लीनिंग टॉवर के बारे में आपने सुना होगा यदि आप जी के पढ़ते हैं कि वो झुकती हुई टॉवर है और एक एंगल पर वो झुक रही है लेकिन गिरती नहीं है। इसका मतलब क्या है, यहां पर बीनीथ का मतलब नीचे है कि उस टॉवर के नीचे जो मिट्टी है वो कैसी है, ठीक है। Soil beneath the leaning tower, soil beneath the leaning tower मतलब उसके नीचे जो मिट्टी है वो कैसी होगी, वो काफी स्ट्रांग होगी। तो उसी से रिलेटेड एक वर्ड आएगा। देखिए यहां पर आ, यहां पर देखिए फाउंडेशनल वर्ड आ रहा है एक <coughs> सॉरी, तो फाउंडेशनल सॉइल होगा यहां पर। यहां पर अनगवर्नेबल असर्टिव सॉइल तो होगा नहीं, कोई सेंस नहीं है, ये तो ह्यूमन बींग्स के लिए आता है। फॉस्टरिंग भी ह्यूमन बींग्स के लिए आता है, और रिटेनिंग मतलब वापस अपने पास रखना नहीं आएगा। तो सॉइल के साथ कौन सा वर्ड जुड़ सकता है, सॉइल के साथ केवल फाउंडेशन वर्ड ही जुड़ सकता है। तो यही थर्ड ही इसमें आंसर होगा। देखिए कितनी जल्दी इसका आंसर आ गया। तो ऐसे ये है सही तरीका इन क्वेश्चंस को करने का। The soft foundational soil beneath the leaning tower of Pisa in Italy has helped it stand through through numerous strong earthquake since 1218। इसका मतलब ये है कि फाउंडेशनल जो सॉइल है उसकी टॉवर ऑफ पीसा की, लीनिंग टॉवर ऑफ पीसा की इटली में, ठीक है, उसने काफी सारे अर्थक्वेक के अटैक्स झेले हैं 1280 से। और ये साइंटिस्ट बोलते हैं, से साइंटिस्ट हु हु के आगे क्या आएगा, who unveiled the mystery behind how the structure remained undamaged. मतलब उन साइंटिस्ट ने ये बताया है कि इसके नीचे की जो मिट्टी है वो काफ़ी फ्लेक्सिबल है और काफ़ी इंड्यूरिंग है, इंड्योरेंस पावर उसका काफ़ी हाई है, और इसी की वजह से इसने काफ़ी अर्थक्वेक के जो अटैक्स हैं उनको झेला है। और ये बात बताई किसने, साइंटिस्ट ने, जिसने इस मिस्ट्री को अनवेल किया, इस मिस्ट्री को खोला।
At a five degree angle, five degree जो एंगल है वो कैसा है? वो प्रीकेरियस है, वो खतरनाक है, वो अनस्टेबल है, वो शेकी है। तो प्रीकेरियस वर्ड भी यहां पर एकदम सही है। प्रीकेरियस मतलब जो स्टेबल नहीं है, जो शेकी है। अनवेल्ड मतलब किसी चीज के रहस्य को खोलना। तो इस हिसाब से देखा जाए तो यहां पर ये ऑप्शन इसमें बिल्कुल सही है। टॉर्पिड का मतलब होता है लेजी, इंडोलेंस का मतलब भी लेजी होता है, इमिनेंट का मतलब आने वाला होता है, ठीक है, अबेंडन मतलब छोड़ना होता है। तो थर्ड इसमें सही आंसर होगा। ऐसे करना है। फुलसम का मतलब एक्सेसिव होता है, स्वाम का मतलब एक तरफ भीड़, जैसे कोई चीज का ग्रुप होता है वो दौड़ता है एक तरफ, स्वाम, ठीक है। ऐसे इन क्वेश्चंस को करना होता है आपको, आराम से आप कर सकते हैं। There is a deeper problem, there is a deeper problem in terms of civil society and our social movement. Our movement have been theoretically acute and organizationally substantial on issues like the right to information, the question of biotechnology, but they have been, देखिए, but they have been parochial. Parochial का मतलब होता है narrow minded. But they have been parochial, uh, failing to combine the local and the international in creative way. देखिए, जब आप लोकल और इंटरनेशनल को साथ में लेके चलते हैं तो इसका मतलब आप ब्रॉड माइंडेड हैं, आप पैरोकियल नहीं है। तो पैरोकियल वर्ड यहां पर सही है, क्रिएटिव वेज भी सही है। पैरोकियल का देखिए एकदम सही मीनिंग है, और यदि एक वर्ड भी आपको सही लग रहा है तो इसका मतलब ये चारों वर्ड सही हैं, क्योंकि होंगे तो चारों गलत होंगे या फिर चारों सही होंगे। तो एक वर्ड आपको सही लग रहा है तो इसका मतलब ये चारों सही है, तो इसका मतलब इसमें आंसर क्या होगा? नो करेक्शन रिक्वायर्ड, यानी चारों वर्ड्स जो है ये सही हैं यहाँ पर। तो ऐसे इन वर्ड्स को कर सकते हैं। मिटिगेट का मतलब क्या है? कम करना, रिड्यूस करना। सेंक्टिमोनियस मतलब सुपीरियर, जो जो व्यक्ति अपने आप को सुपीरियर समझता है। पायस पवित्र, डिवाउट पवित्र। क्वेल और ब्लेंच का मतलब होता है हेजिटेट। प्रोहिबिट रोकना। प्रिमिटिव पुराना, रॉ कच्चा। ब्यूकोलिक होता है गांव से संबंधित, ब्यूकोलिक, ठीक है। और रस्टिक, रस्टिक गंवार व्यक्ति को बोलते हैं, गांव का जो व्यक्ति होता है रस्टिक। तो इस तरीके से इन क्वेश्चंस को कर सकते हैं। अब हम आगे देखते हैं। The campaign for election in Brazil is by an anti establishment mood. देखिए यहां पर क्या वर्ड आएगा, यहां पर बाय एक प्रपोजिशन दिया है, तो बाय के साथ कौन सा वर्ड जुड़ सकता है? रैकेट बाय। कैंपेन, क्या कैंपेन रैकेट हो सकता है? रैकेट मतलब बर्बाद, डैमेज नहीं हो सकता। स्पॉन्ड मतलब ग्रो होता है। बिसेड हो सकता है, सुपरसीडेड नहीं हो सकता। बिसेड का मतलब होता है सराउंडेड, किसी चीज से सराउंडेड, और बिसेड के बाद बाय भी आता है, तो बिसेट आ जाएगा यहां पर।
थर्ड इसमें आंसर हो जाएगा। The campaign for election in Brazil is beset by an anti establish mood as in several democracies. ठीक है, एंटी एस्टेब्लिश मूड जैसे एंटी इनकम्बेंसी आपने सुना होगा, तो ब्राजील में जो कैंपेन चल रहा है इलेक्शन के लिए वो एंटी एस्टेब्लिशमेंट मूड से घिरा हुआ है, जैसा कि दूसरी डेमोक्रेसीज में, काफी सारी डेमोक्रेसीज में होता है। तो इसमें यहां पर आप सेवरल आ जाएगा और थर्ड में लेवल्स आर बीइंग इलेक्टेड आ जाएगा, फोर्थ में आपका पोलराइज्ड आ जाएगा। तो एक यदि आप वर्ड को पकड़ लेते हैं तो वहां से आप सारे वर्ड को कर सकते हैं, मतलब आंसर निकाल सकते हैं। रिगेल मतलब <clears throat> किसी को अपनी बातों से एंटरटेन करना, एब्ज्यूर मतलब त्यागना, विशिएट मतलब इम्पेयर कर देना, सबसिस्ट मतलब मैनेज टू सर्वाइव होता है सबसिस्ट का मतलब, प्रोजिनेटर uh, मतलब आने वाली जो पीढ़ी होती है। काफी अच्छे वर्ड्स दिए हैं इसमें। चलिए इसमें कुछ कुछ क्वेश्चंस और देखते हैं। Without full commitment to these aspects of development, without full commitment word सही है यहां पर, to these aspects of development there is little chance of meaningfully achieving, achieving meaningfully, ये भी वर्ड सही है। Besides, besides ending manual scavenging, manual scavenging जो कचरा उठाते हैं उसको बोलते हैं स्केवेंजिंग, तो एंडिंग मैनुअल स्केवेंजिंग सही है। और funds for rehabilitation reach them, ये भी सही है। रिहेबिलिटेशन, रिहेबिलिटेशन का मतलब uh, पुनर्वास करना, किसी, किसी को uh, फिर से उनको घर बार उनको दिलवाना, उनको स्थापित करना, उनको हम बोलते हैं रिहेबिलिटेशन। तो ये सही है सेंटेंस, इसमें वर्ड्स को एक्सचेंज करने की आपको जरूरत नहीं है। तो इसमें आपका आंसर हो जाएगा आपका नो करेक्शन रिक्वायर्ड। ठीक है, बेलिकोज जो लड़ाई लड़ाई झगड़ा करते हैं, बेलिकोज हम उसको बोलते हैं। सैंग्विन वाइज या कॉन्फिडेंट व्यक्ति को बोलते हैं। न्यूगेटरी का नील होता है। काफ़ी सारे वर्ड इसमें दिए हैं। एग्जॉटिंग का मतलब अर्ज होता है, बेरन का मतलब अनफर्टाइल होता है, पार्च का मतलब सूखा ड्राई होता है, फर्टाइल का मतलब जिसमें फर्टिलिटी ज़्यादा है। ठीक है, चलिए एक क्वेश्चन और देखते हैं। The feeble machinery required to enforce legal provision. देखिए लीगल प्रोविजंस को कौन आ, कौन सी मशीनरी इन्फोर्स करती है, लीगल प्रोविजंस को कौन लगाता है, क्या वो फीबल मशीनरी होती है? चलिए इसको हम, फीबल का मतलब कमजोर होता है। The feeble machinery required to enforce legal provision, क्या लीगल प्रोविजंस को फीबल मशीनरी इन्फोर्स करती है? लीगल प्रोविजंस को कमजोर मशीनरी, रिक्वायर्ड का मतलब होता है जरूरत पड़ती है, तो मशीनरी फीबल नहीं हो सकती। वो मशीनरी कैसी हो सकती है? वो मशीनरी ऑफिशियल हो सकती है, कम्बरसम नहीं हो सकती, ऑकवर्ड होता है, पॉइग्नेंट नहीं हो सकती, रिकमेंडेड नहीं हो सकती, ऑफिशियल हो सकती है। The official machinery required to enforce legal provision, legal provision vigorously, बहुत तेजी से, and the infrastructure to manage waste scientific are inadequate, are inadequate सही है यहाँ पर, inadequate making it unlikely that there will be significant public health outcome, outcome flowing from high profile clearing campaign, सही है। ट्रेबेल का मतलब तो actually engage in hard working होता है, गलत है ट्रेबेल। तो फ्लोइंग फ्रॉम, फ्लो के बाद फ्रॉम भी आता है, तो यहाँ पर इसमें आपका फोर्थ जो ऑप्शन है ये सही है। तो आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आए होंगे। मैंने केवल सात क्वेश्चन ही लिए हैं, लेकिन अच्छे तरीके से मैंने एक्सप्लेन किया है और आपको समझ में आया होगा कि इस तरह के क्वेश्चंस को कैसे करना है। Word Exchange के क्वेश्चंस इस समय काफ़ी ट्रेंड में हैं, तो इस वीडियो क्लास में मैंने ये एक्सप्लेन किए हैं और bank PO, बैंक क्लर्क दोनों के लिए ही ये हाईली इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो इस तरह के और वीडियो क्लासेस मैं अपलोड करूंगा प्री के लिए, और मेंस के लिए मैं अलग से कुछ वीडियो क्लासेस अपलोड करूंगा। तो इस वीडियो क्लास में इतना ही, अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में। Thank you.